Welcome to our channel competition well. आज हम इस वीडियो में UGC NET JRF के Management सब्जेक्ट की जून 2020 की expected cut off बताएंगे और ये भी बताएंगे कि Management सब्जेक्ट की UGC NET JRF में दिसंबर 2019, जून 2019, दिसंबर 2018, जून 2018 और दिसंबर 2017 में कैटेगरी वाइज कट ऑफ क्या क्या गई थी। ये जितना भी डाटा दे रखा है ये एक परसेंटेज है। तो चलिए सबसे पहले हम अपने मार्क्स के हिसाब से परसेंटेज क्या होंगे वो निकालना सीखते हैं। तो एक एग्जाम्पल के लिए हम मान लेते हैं, मान लीजिए जो एग्ज़ाम पेपर है वो 300 मार्क्स का है और हमें 180 मार्क्स मिले हैं। 300 में हमें 180 मार्क्स मिले हैं, तो इसको लिखेंगे 180 अपॉन 300 इंटू 100। जब इसको हम सॉल्व करेंगे, 3 से इसमें डिवाइड करेंगे तो सिक्सटी, सिक्सटी परसेंट आया। यानी कि अगर आपके 300 में अगर हमें 180 मार्क्स मिले हैं तो आपकी परसेंटाइल क्या होगी, 60 परसेंटाइल होगी। जो डाटा दे रखा है ये परसेंटाइल ही दे रखा है। सबसे पहले आप अपने परसेंटाइल, आ, निकाल लीजिएगा, फिर आप इससे मैच कर लीजिएगा। आ, सबसे पहले मैं अगर बात करूं दिसंबर 2019 में जेआरएफ की अनरिजर्व्ड की जो कट ऑफ गई थी वो 61.33 गई थी, ईडब्ल्यूएस की 57.33 गई थी, ओबीसी की 57.33 गई थी, एससी की 54 गई थी, एसटी की 52 गई थी। और अनरिजर्व्ड नेट की दिसंबर 2019 में नेट की अनरिजर्व्ड की 54 गई थी, ईडब्ल्यूएस की 48.67 गई थी, ओबीसी की 48.67 गई थी, एससी की 47.33 गई थी, एसटी की 46 गई थी। जून 2019 में अनरिजर्व्ड की जेआरएफ की जो कट ऑफ थी वो 68 गई थी, ईडब्ल्यूएस की 62 गई थी, ओबीसी की 63.33 गई थी, एससी की 61.33 गई थी, एसटी की 62 गई थी। अगर हम ओनली नेट की बात करें, जून 2019 में अनरिजर्व्ड की 60 गई थी, ईडब्ल्यूएस की 51.33 गई थी, ओबीसी की 53.33 गई थी, एससी की 50.67 गई थी, एसटी की 49.33 गई थी। दिसंबर 2018 की अगर हम बात करें जेआरएफ की, अनरिजर्व्ड की 62 गई थी, ओबीसी की 58.67 गई थी, एससी की 55.33 गई थी, एसटी की 54 गई थी। और हम ओनली नेट की बात करें, अनरिजर्व्ड की गई थी दिसंबर 2018 में 54 गई थी, ओबीसी की फिफ्टीन, सॉरी, 49.33 गई थी, एससी की 47.33 गई थी, एसटी की 46 गई थी। जून 2018 की बात करें अनरिजर्व्ड की जेआरएफ की 62 गई थी, ओबीसी की 56.67 गई थी, एससी की 54 गई थी, एसटी की 51.33 गई थी। नेट की अगर हम बात करें जून 2018 में अनरिजर्व की 52.67 गई थी, ओबीसी की 46.67 गई थी, एससी की 44.67 गई थी, एसटी की 44.67 गई थी। दिसंबर 2017 की बात करें तो जेआरएफ की जो कट ऑफ थी अनरिजर्व की 64.57 गई थी, ओबीसी की 60 गई थी, एससी की 56.57 गई थी, एसटी की 54.86 गई थी। और नेट की बात करें हम दिसंबर 2017 में अनरिजर्व की 59.43 गई थी, ओबीसी की 52 गई थी, एससी की 50.29 गई थी, एसटी की 50.86 गई थी। ये जितना भी डाटा है ये हम लोगों ने NTA UGC NET की ऑफिशियल वेबसाइट से लिया है और Google से लिया है। इसी डाटा के अनुसार हमारे Competitionwell के एक्सपर्ट ने जून 2020 में जेआरएफ और नेट की जाने वाली कट ऑफ, एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताई है। उनके अनुसार जेआरएफ में अनरिजर्व की कट ऑफ 62 से 67 के बीच में हो सकती है और ईडब्ल्यूएक्स की ईडब्ल्यूएस की जेआरएफ की 58 से 63 के बीच में जा सकती है, ओबीसी की 59 से 64 के बीच में जा सकती है, एससी की 55 से 60 के बीच में जा सकती है, एसटी की 55 से 60 के बीच में जा सकती है। अगर हम ओनली असिस्टेंट प्रोफेसर ओनली यानी नेट की बात करें, अनरिजर्व कैटेगरी की 56 से 61 के बीच में जा सकती है, ईडब्ल्यूएस की 47 से 52 के बीच में जा सकती है, ओबीसी की बात करें 47 से 52 के बीच में जा सकती है, एससी की बात करें 46 से 51 के बीच में जा सकती है, एसटी की बात करें 46 से 51 के बीच में जा, जा सकती है। मैं फिर से रिपीट कर दूं, ये जितना भी डाटा है ये हम लोगों ने एनटीए और UGC NET की ऑफिशियली वेबसाइट से लिया है और Google से लिया है। इन डाटा की मदद से हमारे Competitionwell के एक्सपर्ट ने जून 2020 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताई है। और अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो या किसी भी जानकारी की ज़रूरत हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। हम जल्द से जल्द उस प्रॉब्लम वो जान प्रॉब्लम और उस जानकारी को देने का जल्द से जल्द प्रयास करेंगे। और हमारे चैनल Competitionwell में कंपटीशन लेवल की सभी तैयारी कराई जाती है और उस एग्ज़ाम के एक्सपर्ट को भी बुलाया जाता है अपनी एडवाइस देने के लिए। सो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। हमारे चैनल में आईआईटी के प्रोफेसर भी समय-समय पर अपनी जानकारी देते रहते हैं। So please like, subscribe and share Competitionwell. So thank you.